आपको गूगल में जाना है, वहां पर लिखना है स्लैश डॉट। आप फर्स्ट लिंक देख रहे हैं, इसके ऊपर क्लिक करेंगे, डायरेक्ट इस वेबसाइट में आ जाएंगे। सबसे पहले मैं आपको इस वेबसाइट का Traffic दिखा देता हूं। यहां पर आप देखेंगे तीन मिलियन से ज्यादा इसका Traffic आता है। मैनुअली आप खुद चेक कर सकते हैं। और Traffic कौन सी कंट्री से आता है मैं आपको वो भी दिखा देता हूँ। यहाँ पे US, Canada, India, UK, Australia. Maximum traffic मतलब फिफ्टी परसेंट से ज्यादा Traffic यूनाइटेड स्टेट से आ रहा है। और अगर इसके डीएपीए की बात करूं तो यहाँ पर आप देखेंगे फ्रेंड्स D A ninety one, P A seventy six और स्पैम स्कोर सिर्फ वन परसेंट है। और सबसे बड़ी बात फ्रेंड्स, कुछ ही दिनों के बाद यहाँ पे पच्चीस साल कंप्लीट हो जाएंगे इस वेबसाइट के। तो आप समझ सकते हैं कितनी ट्रस्टेड वेबसाइट है। डीएपीए, स्पैम स्कोर और Traffic बहुत अच्छा है। यहाँ पे अगर आप अपनी पोस्ट ऐड करेंगे तो फ्रेंड्स बहुत चांसेस बढ़ जाएंगे आपकी वेबसाइट में Traffic इंक्रीज होने के। आपकी वेबसाइट नहीं है, पुरानी है, Traffic नहीं आ रहा, तो इस तरह के प्लेटफॉर्म को मिस कभी ना करें। अगर आप organic traffic फ्री में चाहते हैं तो, नहीं तो गूगल एड्स का यूज करके आप पेड Traffic से बहुत जल्दी अपनी वेबसाइट में Traffic ला सकते हैं। राइट साइड टॉप में देखेंगे आपको साइन अप का बटन मिल रहा है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो इस पेज में आएंगे। यहाँ पे आपको अपना निकनेम डालना है और नीचे चेक अवेलेबिलिटी पे क्लिक करके चेक करें क्या ये अवेलेबल है या नहीं। और उसके बाद यहाँ पे फुल नेम लिखना है, ईमेल आईडी डालना है, फोन नंबर नहीं भी डालेंगे तो चलेगा। जॉब टाइटल में आप यहाँ से किसी को भी सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपके कोई जॉब टाइटल नहीं है तो इसके ऊपर लास्ट वाली ऑप्शन पे टिक कर सकते हैं। अगर आपकी कोई कंपनी भी नहीं है तो भी आप लास्ट वाली ऑप्शन पे टिक कर सकते हैं, नहीं तो आप लेस देन फिफ्टी के ऊपर क्लिक करें। कंपनी नेम डालना है और यहाँ से I am not a robot के ऊपर टिक करना है। अगर आपके पास इस तरह का कोई कैप्चा आता है तो उसे फिल करें। उसके बाद क्रिएट अकाउंट पे आपने क्लिक करना है। यहाँ पर आप देखेंगे मेरा अकाउंट क्रिएट हो चुका है और मेरे ईमेल आईडी में एक पासवर्ड जनरेट करने के लिए लिंक भेजा है। तो यहाँ से आप देखेंगे मैं ईमेल आईडी ओपन कर चुका हूँ। आप डायरेक्ट इस लिंक को ओपन कर सकते हैं, नहीं तो कॉपी पेस्ट कर सकते हैं अपने सेम ब्राउजर में जहां पे आप इसे लॉगिन कर रहे हैं। यहाँ पे मैंने सेम ब्राउजर में अपने इस लिंक को ओपन करा और यहाँ पे आपको अपना पासवर्ड डालना है। पर पासवर्ड डालने से पहले फ्रेंड्स आपको एक कोड मिला होगा और वो कोड यहाँ पे शो करेगा। इस कोड को आपने यहाँ से कॉपी करना है और उसके बाद आपने इस एरिया में डालना है और यहाँ पे आप अपना पासवर्ड डालेंगे। दोनों जगह सेम पासवर्ड डालना है और चेंज लॉगिन प्रेफरेंस के ऊपर आप क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप देखेंगे पासवर्ड चेंज की मेरी ऑप्शन आ चुकी है। आई होप आपको यहाँ तक अभी समझ आ गया होगा। अब आप अपनी उस वेबसाइट को ओपन करें और उसमें उस पोस्ट को ओपन करें जिसके अंदर आप Traffic भेजना चाहते हैं। मैंने अपनी कोर्स वाली वेबसाइट को ओपन करा, उसमें अपनी पोस्ट ओपन कर दी। अब इस पेज में मैं अपना Traffic भेजना चाहता हूँ। सबसे पहले यहाँ से आपने टाइटल कॉपी करना है। टाइटल कॉपी करने के बाद यहाँ पे आपको सबमिट का एक छोटा सा बटन दिख रहा है, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है और जो टाइटल आपने कॉपी करा था उसको आप यहाँ पे पेस्ट करेंगे। अब जो आपने पोस्ट लिखी है उसी के अंदर से फ्रेंड्स आपने थोड़ा सा कंटेंट कॉपी करना है।
कॉपी करने के बाद वापस यहाँ पे आएंगे, योर स्कूप में पेस्ट कर देना है और उसके बाद आपकी जो पोस्ट का यूआरएल है उसको आप कॉपी करें। कॉपी करने के बाद नीचे यूआरएल की जो ऑप्शन मिल रही है यहाँ पे आप पेस्ट करेंगे। अब आप देखेंगे मैंने टाइटल भी लिख दिया, डिस्क्रिप्शन भी लिख दी और नीचे यूआरएल भी ऐड कर दिया। डायरेक्ट आप इसे सबमिट नहीं कर सकते, पहले तो आपको इसका प्रीव्यू देखना पड़ेगा। उसके लिए प्रीव्यू के ऊपर आप क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप देखेंगे मेरा टाइटल और नीचे मेरी पोस्ट आ गई, प्लस नीचे मेरा लिंक आ गया। अब यहाँ पे आपको एक कैप्चा मिला है, उसको यहाँ पे फिल करना है। उसके बाद सबमिट के ऊपर आपने क्लिक करना है। अब यहाँ पर आप देखेंगे मेरी स्टोरी सबमिट हो चुकी है। जैसे ही मैं इसके ऊपर क्लिक करूंगा तो डायरेक्ट मुझे पता लग जाएगा कि मेरी स्टोरी ये रही, मतलब टाइटल ये रहा, नीचे मेरे इसके जो डिस्क्रिप्शन कॉपी करी थी वो शो कर रही है। अब आप ये सोच रहे होंगे कि इससे हमारी वेबसाइट में ट्रैफिक कहाँ से जाएगा, मतलब जो हमने अपनी पोस्ट का लिंक ऐड करा था वो कहाँ पे शो कर रहा है। यहाँ पर टाइटल के सामने आपको एक लिंक मिलेगा। जैसे कोई इस लिंक पे क्लिक करेगा तो डायरेक्ट मेरी उसी पोस्ट में आएगा जिसमें मैं ट्रैफिक भेजना चाहता हूँ। और एक छोटी सी बात और बताऊंगा, यहाँ पर आप देखेंगे एग्जाम्पल के लिए मैंने अपना पैराग्राफ सिर्फ छोटा सा लिया था, मतलब दो लाइन का। पर आप एक चीज की कोशिश करें, जितनी बड़ी डिस्क्रिप्शन, जितना बड़ा पैराग्राफ लेंगे आपके लिए उतना ही अच्छा है, क्योंकि ज्यादा इंफॉर्मेशन देने पे पढ़ने में इंटरेस्ट आएगा और डेफिनेटली कोई ना कोई आपके लिंक पे क्लिक करेगा, जिससे आपकी वेबसाइट में ट्रैफिक जाएगा और उससे रिलेटेड पोस्ट आपकी वेबसाइट में होनी बहुत जरूरी है। और इसी तरीके से जिस वेबसाइट में तीन मिलियन से ज्यादा ट्रैफिक आ रहा है उस वेबसाइट से आपकी वेबसाइट में ट्रैफिक जाना स्टार्ट हो जाएगा।